तो भाई यार आज की वीडियो काफी ज्यादा मजदार होने वाले क्योंकि भाई आज ही हमारे पास काफी ज्यादा मजदार चीज जो की है एक नेनो टेप जो कि भाई देख सकते हो तो भाई यार नेनो टेप के वह सारे वीडियो देखे मैंने कि इसके बलून बना जा सकते ह तो हमने से काफी सारी अपनी वीडियो में ट्रायर भी किया है अगर आप ने वह वीडियो नहीं देखी तो जाओ जाकर फेले वह वीडियो देखो फिर यह देखना क्योंकि इसमें आपको और भी ज्यादा मझने वाला है तो सबसे पहले तो भाई मेरे पास एक नेनो टेप ज जहाने उतने बलून तो जल्दी से हम बलून बनाते हैं सबसे पहले तो मैं चोटा सा टुकड़ा काट लेता हूं केची की मज़द से इसका टुकड़ा काटना है आपस मैं काफी ज़्यदा मुस्की ले तो बलून क्या बनाऊँगा तो बाई यह रही एक मेरे पास पेन का खाली होका यह देख लो बाई मैंने पेन को काट दिया है बिल्कुल बीक में से अब मैं इसको कुछ यहां पे इस तरह से लगा देता हू बाई यह देख लो आप मैं कुछ इस तरह से लगा हूँगा इससे इस तरीगे से तो बाई यार अब मैं कुछ इससे इस तरह से उपर से पेक कर दूँगा तो बाई यहां से हवा ज्यादा तर निकलती है अब बाई यह हमने पेक कर दिया अब बारी भाई इसके उपर जो पोलिथीन होती ना, उसे निकालने की, तो जल्दी से उसे भी निकालता हूँ, तो भाईया, काफी मुश्किल से मैंने ये पोलिथीन निकाल दी, अब बारी से फुलाने की, ओके, तो भाईया, हमारा जो बलून है, वो फूला तो था, लेकिन फट गया, तो भाई याज चल्दिस से और बलून बनाना पड़ेगा चल्दिस में और टेप काट लेता हूँ इस एक बलून में मेरी साज पुल गई लेकिन बलून वापस से पढ़ गया तो एक बार और बनाना पड़ेगा इसे बलाना भाई काफी ज़्यादा मुश्की ले इस बार भाई बन तो गया है लेकिन देखते हैं ये बना रहता है या फिर नहीं फूटना जाए तो भाई साफ हमने पहला बलून बनाया अभी तक इतनी सारी नेनोटे बिगाड के एक बलून बनाया लेकिन भाई अब बार ये भाई इसे डेकोरेट करने का तो ओके मैं इस प क्वक बलून है तो भाईयार मैंने अपने हिसाब से इस पर डेकोरेटी की है एक छोटी सी कमी है तो भाईयार अब देख लो हमारा जो बलून किसकी तरह लग रहा है यह है नोबीता लेकिन सकल से तो भाईयार अगर आपको इस वीडियो में मजाया हूँ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना पाई इसकी हवा निकल गई यार वापस से तो भाई एक बात बताना चाहूंगा कि यह बलून जो है काफी ज़्यादा मजबूत आते हैं तो भाई हम हमें काफी मेंनत की बाद भी बना पाया और भी बना यह इस से बिलून बनाना तो तो काफी ज़्यादा मुश्कील है लेकिन साथ में यह बोलून काफी ज़्यादा मजबूत बनते हो देख लो इनकी मजबूती तो इतना दबाने की बाद भी फुटे लेकिन एक खास बात बता हूं यह जो है इसको आप कोपी खाली पीच या किसी को भी चिपकाने के लिए भ दम रबारे यह देख लो